नमस्कार and welcome to my YouTube channel English For All. This is Manish Rai. आज प्रस्तुत है वर्ग ग्यारह से prose number three A Snake in the Grass. जी, वर्ग ग्यारह से पाठ संख्या तीन, जिसका नाम है A Snake in the Grass और जो जिसको लिखा है आर के नारायण ने। तो आइए सबसे पहले आर के नारायण के बारे में जानते हैं। रासीपुरम कृष्णस्वामी नारायण, ये पूरा नाम है आर के नारायण का बच्चों, रासीपुरम कृष्णस्वामी नारायण, जिनका जन्म उन्नीस सौ छह में हुआ था और मृत्यु दो हज़ार एक में हुई थी। The Sahitya Akademi award winner in nineteen sixty, उन्नीस सौ साठ में इनको साहित्य अकेडमी पुरस्कार भी प्राप्त है। Was one of the most accomplished, most accomplished का मतलब होता है बच्चों सबसे निपुण, सबसे दक्ष, सबसे कुशल, एंड वेल नोन, जाने माने इंडियन राइटर्स इन इंग्लिश, यानी भारतीय लेखक जो अंग्रेजी में लिखते हैं उनमें सबसे कुशल, सबसे दक्ष और सबसे जाने माने लेखक थे आर के नारायण। रियलिज्म, बच्चों रियलिज्म का मतलब है यथार्थवाद, आयरनी जिसका अर्थ होता है बच्चों विडंबना या व्यंग्य, एंड ह्यूमर का मतलब होता है हास्य, डिस्टिंग्विश्ड स्ट्रेंथ का मतलब होता है विशिष्ट ताकत, ऑफ हिज वर्क्स, वर्क्स का अर्थ होता है रचना। बच्चों यथार्थवाद, विडंबना और हास्य इनकी रचनाओं की विशिष्ट ताकत है। He paints the idiosyncrasies of people with consummate skill. बच्चों इडियोसिंक्रेसिस का अर्थ होता है व्यक्ति के व्यवहार, सोच आदि का तरीका या एक असामान्य विशेषता, और कंज्यूमेट और कंज्यूमेट स्किल का मतलब होता है बहुत ही कुशलता के साथ, बहुत ही दक्षता के साथ। इसका अर्थ यह हुआ कि he paints the idiosyncrasies of people with consummate skill. बच्चों यह लोगों के व्यवहार, उनके सोच आदि के तरीके को विशिष्ट तरीके से चित्रित करते हैं। हिज वर्क्स इंक्लूड, इनकी रचनाओं में शामिल है। हिज वर्क्स इंक्लूड, इनकी रचनाओं में शामिल है द गाइड, ये नोवेल है, उपन्यास है। नेक्स्ट संडे, ये कलेक्शन ऑफ एसेज है, एंड लॉली रोड, ये शॉर्ट स्टोरी का कलेक्शन है। ये कुछ महत्वपूर्ण रचनाएं हैं बच्चों आर के नारायण की। A Snake in the Grass, the piece taken from an astrologer's day and other stories. बच्चों ये जो स्नेक इन द ग्रास आप पढ़ने जा रहे हो ना, यह जो पीस है, यह जो रचना है, इनकी एक रचना है जिसका नाम है an astrologer's day and other stories, उसी से लिया गया है। ड्रामेटिकली प्रेजेंट्स, यानी नाटकीय रूप से प्रस्तुत करती है। ड्रामेटिकली प्रेजेंट्स, नाटकीय रूप से प्रस्तुत करती है। The alarm and disturbance, alarm का मतलब होता है घबराहट और चिंता, और डिस्टर्बेंस का मतलब होता है अशांति। Caused in a household, household का मतलब घर, थ्रेटेंड बाय ए कोबरा, यानी घर में कोबरा घुस आने के कारण, घर में कोबरा घुस आने के कारण जो घबराहट, डर, जो अशांति पैदा होती है ना, उसको ये नाटकीय रूप से यहाँ पे प्रस्तुत करते हैं। The character of some of the people taking part in the hunt, ये जो हंट देख रहे हैं ना, इस हंट का मतलब होता है बच्चों खोज। Is dexterously revealed, dexterously revealed का मतलब होता है चतुराई से प्रकट किया गया है। मतलब यहाँ पे जो सांप को खोजा जा रहा है ना, तो उस खोज में टेकिंग पार्ट यानी हिस्सा लेने वाले लोगों के स्वभाव को, उनके प्रकृति को, उनके चरित्र को बहुत ही चतुराई पूर्वक प्रस्तुत किया गया है। Narayan also touches gently on the people's superstitions concerning snakes. बच्चों सुपरस्टिशंस का मतलब होता है अंधविश्वास और कंसर्निंग स्नेक्स का मतलब होता है सांपों से संबंधित। यानी आर के नारायण यहाँ पे सांपों से संबंधित लोगों के अंधविश्वासों पर भी टच अपॉन प्रकाश डालते हैं। An undercurrent of irony and humour marks many of his observations in the story. बच्चों विडंबना और हास्य की एक अंतर्धारा, अंडरकरेंट अंतर्धारा कहानी में उनकी कई टिप्पणियों को चिन्हित करती हैं। तो आइए A Snake in the Grass की शुरुआत करते हैं। पैराग्राफ नंबर एक। बच्चों लिखा हुआ है कि ऑन ए सनी आफ्टरनून, लिखा हुआ है कि ऑन ए सनी आफ्टरनून यानी बारह बजे के समय, एक धूपदार दोपहरी को, व्हेन द इनमेट्स, इनमेट्स का मतलब होता है बच्चों साथ रहने वाले लोग, of the bungalow were at their siesta, siesta का मतलब होता है दोपहर का विश्राम, मतलब एक धूप भरी, एक धूप भरी दोपहरी में, when the inmates of the bungalow, जब बंगले में रहने वाले लोग, वेयर एट their siesta, आराम कर रहे थे, विश्राम कर रहे थे, a cyclist rang his bell, एक साइकिल वाले ने अपने साइकिल की घंटी बजाई, एट द गेट फ्रेंटिकली, यानी हड़बड़ी में, है ना, बंगले के दरवाजे पे साइकिल की घंटी बजाई, एंड अनाउंस्ड, और चिल्ला करके कहा, a big cobra has got into your compound, आपके कंपाउंड में, है ना, एक बड़ा नाग घुस गया है, एक बड़ा सांप घुस गया है, साइकिल वाले ने कहा। इट क्रॉस्ड माई व्हील, अभी अभी मेरे साइकिल के व्हील, पहिए के सामने से गुजरा। He pointed to its track under the gate, बच्चों उसने, उस साइकिल वाले ने सांप के आने की, आने के रास्ते की ओर इशारा करते हुए कहा, एंड रिज्यूम्ड हिज जर्नी, और फिर से अपनी यात्रा पे निकल पड़ा। मतलब एक साइकिल वाला जा रहा था, उसके पहिए के आगे से एक सांप गुजरा और बंगले में घुस गया। कब? दोपहर के बारह बजे, जब बंगले के सभी लोग विश्राम कर रहे थे। उसने सांप के आने के राह को दिखाया और अपनी यात्रा पर निकल पड़ा।
द फैमिली कंसिस्टिंग ऑफ, ये जो बच्चों देख रहे हैं ना कंसिस्ट ऑफ, इसका मतलब होता है से बना होना। The family consisting of the mother and her four sons, बच्चों उस परिवार में एक माँ थी और उसके चार बेटे थे। उस परिवार में माँ थी और उसके चार बेटे थे। Assembled at the gate in great agitation, बच्चों असेंबल्ड, असेंबल्ड का मतलब होता है जमा हो गए, इकट्ठा हो गए, है ना। वो माँ और उनके चारों बच्चे दरवाजे पर इन ग्रेट हेजिटेशन, बड़ी हड़बड़ी में इकट्ठा हो गए, जमा हो गए। The old servant Das was sleeping in the shed, उस घर का जो पुराना नौकर था जिसका नाम था Das, was sleeping in the shed, वह छांव में आराम कर रहा था, विश्राम कर रहा था। They shook him out of his sleep, shook out का मतलब होता है झकझोर करके, हिला करके जगा देना। They shook him out of his sleep, माँ और उनके चार बच्चों ने दास नामक बूढ़े नौकर को झकझोर करके नींद से उठा दिया। And announced to him the arrival of the cobra, और घर में सांप घुसने की सूचना उसको दी। There is no cobra he replied, नौकर सोए सोए ही जवाब देता है देयर इज नो कोबरा, अरे कोई सांप वोप नहीं आया है। And try to dismiss the matter, और बात को टालने की कोशिश की। नौकर ने बात को टालते हुए कहा कि देयर इज नो कोबरा, कोई सांप वोप नहीं आया है। दे सोर एट हिम, बच्चों स्वेयर मतलब समझते ही हैं आप लोग, उसका ये भी टू है। They swore at him, they swore at him, इसका मतलब हुआ कि उन लोगों ने कुछ गालियां बकी, नौकर को कोसा। And forced him to take an interest in the cobra, और उसको बाध्य किए कि वह भी सांप ढूंढने में रुचि ले। The thing is something here, उन लोगों ने कहा द थिंग इज, बात यह है, इज समथिंग हियर, कि यहाँ कुछ है, यानी कोई सांप जरूर अंदर घुसा हुआ है, जल्दी से उठो और सांप को पकड़ो, सांप को ढूंढने में, अ, मन लगाओ। If it is not found before the evening, सुन लो नौकर Das, if it is not found before the evening, यदि शाम तक, यदि शाम के पहले तक सांप नहीं मिला, वी विल डिसमिस यू, तो हम लोग तुमको घर से निकाल देंगे, तुम्हारी नौकरी जाएगी। Your neglect of the garden and lawns, बच्चों नेग्लेक्ट का मतलब उपेक्षा होता है। Your neglect of the garden and the lawns is responsible, मतलब जिम्मेदार, for all these dreadful things. Dreadful things का मतलब डरावनी वस्तुएं, कमिंग इन मतलब घर में घुस आना। यानी तुम बगीचों की उपेक्षा करते हो, तुम लॉन्स की उपेक्षा करते हो, तुम बगीचे और घास के मैदान की सफाई नहीं करते हो, यही जिम्मेदार है। इस प्रकार के डरावनी चीज़ों के घर में आने का एकमात्र कारण है तुम्हारी लापरवाही, तुम गार्डन और लॉन्स की सफाई नहीं करते हो। Some neighbours dropped in, some neighbours का मतलब बच्चों कुछ पड़ोसी, ड्रॉप्ड इन आ धमके, इसी बीच कुछ पड़ोसी भी आ धमके।
They looked accusingly at Das. बच्चों जितने पड़ोसी आए ना, they looked accusingly at Das. Accusingly का मतलब होता है दोषपूर्ण तरीके से। सब लोगों ने दोषपूर्ण तरीके से दास को देखा और क्या कहा सुनिए, you have the laziest servant on earth. सुन रही हो माता और सुन रहे हो चार बेटों, तुम्हारा नौकर जो दास है ना, लेजिएस्ट सर्वेंट ऑन अर्थ, वह इस धरती पर सबसे निकम्मा, सबसे आलसी नौकर है। They said, पड़ोसियों ने कहा। He ought to keep the surroundings tidy. बच्चों टाइडी का मतलब होता है साफ सुथरा और सराउंडिंग्स का मतलब होता है परिवेश। तुम्हारे नौकर को ought to keep the surroundings, surroundings tidy, तुम्हारे नौकर को परिवेश को साफ सुथरा रखना चाहिए, आस पड़ोस को साफ सुथरा रखना चाहिए, पड़ोसियों ने कहा। अब सुनिए क्या होता है। In one voice, sorry, I have been asking for a grass cutter for months. Das ने कहा, क्या कहा सुनिए, I have been asking for a grass cutter for months. मैं महीनों से घास काटने वाली मशीन की मांग कर रहा हूँ। बच्चों आस्क फॉर मतलब होता है डिमांड करना। मैं महीनों से घास काटने वाली मशीन की मांग कर रही हूँ, किसी ने खरीद के नहीं दिया और आज आप लोग मुझ पे आरोप लगा रहे हो। Das said in one voice, एक आवाज़ में, यानी एक ही साथ सभी लोगों ने क्या कहा, दे आर्डर्ड हिम, उन लोगों ने दास को आज्ञा दिया, to manage with the available things, की उपलब्ध वस्तुओं से काम चलाओ, and learn not to make demand. जितने पड़ोसी इकट्ठा हुए थे सब लोगों ने इन वन वॉइस, एक शब्द में कहा, एक आवाज़ में कहा कि तुम्हें अवेलेबल थिंग्स, उपलब्ध वस्तुओं से ही काम चलाना चाहिए, and learn not to make demand, तो तुम्हें नई नई मांगे नहीं करनी चाहिए, सारे पड़ोसियों ने नौकर से कहा। ही परसिस्टेड, लेकिन नौकर बच्चों अपनी जिद पर अड़ा रहा। ही परसिस्टेड, लेकिन नौकर अपनी जिद पे अड़ा रहा। They began to speculate, speculate मतलब गेस करना, अनुमान लगाना। They began to speculate how much it would cost to buy a grass cutter. अब जितने लोग वहाँ पे असेंबल हुए थे, इकट्ठा हुए थे, गेदर हुए थे ना बच्चों, सब लोग स्पेकुलेट करने लगे, सब लोग अनुमान लगाने लगे कि how much it would cost to buy a grass cutter, कि एक घास काटने वाली मशीन को खरीदने में कितना रुपया लगेगा, सब लोग इसकी अनुमान लगाने लगे। ए नेबर डिक्लेयर्ड, एक पड़ोसी ने कहा, ए नेबर डिक्लेयर्ड मतलब एक पड़ोसी ने कहा, that you could not think of buying any article made of iron till after the war. एक पड़ोसी ने कहा कि आप लोगों को लड़ाई तक, यानी लड़ाई समाप्त होने तक लोहे की वस्तु को खरीदने के बारे में नहीं सोचना चाहिए। ए नेबर डिक्लेयर्ड, एक पड़ोसी ने कहा कि आप लोगों को जब तक लड़ाई चल रही है ना, लोहे की आर्टिकल को, लोहे की वस्तु को खरीदने की नहीं सोचनी चाहिए। He chanted banalities of war time prices. बच्चों वार टाइम प्राइजेस का मतलब होता है लड़ाई के दौरान की कीमतें, और चैंटेड बेनालिटीज़ का मतलब होता है घिसी पीटी बातें करना। वह पड़ोसी बच्चों युद्ध के समय के मूल्यों के बारे में घिसी पीटी बातें करने लगा।
The second son of the house asserted, उस परिवार का, उस बंगले में जो चार बेटे रहते थे ना, तो दूसरा लड़का ऑफ द हाउस एसर्टेड, दूसरे लड़के ने दावा किया that he could get anything he wanted at controlled prices. बच्चों कंट्रोल्ड प्राइसेस का मतलब होता है नियंत्रित मूल्य पे, यानी उस घर के दूसरे लड़के ने दावा किया दैट मतलब कि ही कुड गेट एनीथिंग, कि वह कुछ भी खरीद सकता है, वह कुछ भी पा सकता है, ही वांटेड जिसकी उसे आवश्यकता है, एट कंट्रोल्ड प्राइसेस नियंत्रित मूल्य पे। यानी दूसरे लड़के ने दावा किया कि मैं जिस चीज़ को चाहूँ नियंत्रित मूल्य पे पा सकता हूँ या खरीद सकता हूँ। द नेबर, नेबर का मतलब पड़ोसी समझते ही है, पड़ोसी became eloquent on black market. बच्चों ब्लैक मार्केट का मतलब काला बाजारी, यानी एक पड़ोसी जो था ना वो बिकेम इलोक्वेंट ऑन, यानी नेता की तरह भाषण देने लगा, खुल करके बोलने लगा ऑन ब्लैक मार्केट, काला बाजारी पे वह भाषण देने लगा। ए हीटेड डिबेट फॉलोड, और उसके बाद क्या हुआ, हीटेड डिबेट। हीटेड का मतलब होता है बच्चों गर्मा गर्म, और डिबेट का मतलब होता है बहस। जितने लोग वहाँ पे इकट्ठे थे अब सब लोग आपस में गर्मा गर्म बहस करने लगे। The rest watched in apathy, और रेस्ट का मतलब बाकी जो लोग थे ना वह उदासीनतापूर्वक उन लोगों को देखने लगे, उनकी बहस को सुनने लगे। At this point the college boy of the house butted in with, और इसी समय उस परिवार का एक और लड़का जो कॉलेज में पढ़ाई करता था ना, वह भी बातचीत में शामिल हुआ और क्या कहता है सुनिए। I read in an American paper, माँ मैंने एक अमेरिकन अखबार में पढ़ा that thirty thousand people die people die of snake bite every year, की माँ हर साल तीस हज़ार लोग सांप काटने, स्नेक बाइट सांप काटने से माँ हर साल तीस हज़ार लोग मर जाते हैं। Mother threw up her arms in horror, horror का मतलब डर, भय, एंड एरेंड दास, एरेंड का मतलब दोष लगाना। माँ ने बच्चों डर से भय से अपने हाथ ऊपर उठा लिए, एंड एरेंड दास, और दास पे दोष मढ़ना शुरू कर दिया, किसी के वजह से आज हमारे घर में सांप घुसा है। The boy elaborated the statistics. बच्चों स्टेटिस्टिक का मतलब होता है आंकड़ा और एलेबरेट का मतलब होता है विस्तार से बताया। उस लड़के ने अब विस्तार से आंकड़े को समझाया। I have worked it out, माँ मैंने हिसाब लगाया है 83 ए डे कि माँ प्रतिदिन सांप काटने से तिरासी लोगों की मौत होती है, कॉलेज बॉय ने कहा। That means every twenty minute someone is dying of cobra bite. माँ इसका अर्थ हुआ कि एवरी थर्टी मिनट्स, कि हर तीस मिनट पे समवन इज डाइंग, कोई ना कोई मर रहा कोबरा बाइट। माँ सांप काटने से हर बीस मिनट पे एक व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है, हिसाब लगाते हुए कॉलेज बॉय ने कहा।
As we have been talking here, माँ जब हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं ना, one person has lost his life somewhere, कहीं ना कहीं सांप काटने से एक व्यक्ति की मृत्यु जरूर हुई होगी, क्योंकि हम लोगों को चर्चा करते हुए 20 मिनट से ज़्यादा हो गए। Mother nearly screamed on hearing it. बच्चों स्क्रीम का मतलब चीखना, माँ तो यह सुन करके लगभग चीखी उठी, यानी रो ही उठी। द कंपाउंड लुक्ड सिनिस्टर, बच्चों जो बंगले का अहाता था ना, सिनिस्टर, अब डरावना दिख रहा था। द बॉयज ब्रॉट इन, यानी जितने लड़के थे, नौजवान थे, ब्रॉट इन लाए, बम्बू स्टिक्स, लाठी डंडा लेकर के आए। And pressed one into the hands of the servant also, और नौकर के हाथ में भी एक डंडा थमा दिए। He kept desultorily poking it into the foliage with cynical air. तो फोलिएज का मतलब लीव्स ऑफ प्लांट्स, यानी पेड़ों की पत्तियां होता है, और डेजल्टरीली का मतलब होता है बेतरतीब तरीके से, और पोकिंग का मतलब होता है पुश करना, घुसाना, यानी नौकर अपने हाथ में लाठी ले करके पेड़ों की पत्तियों में यूं ही लाठियों को घुसा रहा था, पेड़ों की पत्तियों को यूं ही बिना मन के कूरेद रहा था। The fellow is beating about the bush, अरे यह जो व्यक्ति है ना इधर उधर की बातें कर रहा है। समवन क्राइड एप्टली, किसी ने सही सही टिप्पणी की। अब देखिए बच्चों क्या होता है। They tucked up their dhotis, उन लोगों ने जितने भी वहाँ पे लोग थे ना, टक्ड अप दियर धोतीज, अपने धोती को खूट लिए। And seized every available knife and crowbar, और जो भी वहाँ पे चाकू छुरी थी, जो भी बच्चों वहाँ पे क्रोबार सबल था ना, सब लोग अपने हाथों में ले लिए। And began to hack the garden, और उस बगीचे को काटने लगे। Creepers, bushes and lawns were laid low, बच्चों क्रीपर्स को काट करके, हाँ, बुशेस झाड़ियों को काट दिया गया, लॉन्स घास के मैदान को काट दिया गया, एंड वेयर लेड लो, और उनको बिल्कुल नीचा कर दिया गया। What could not be trimmed, बच्चों ट्रिम का मतलब होता है छांटना, काटना, छांटना। What could not be trimmed, जिसको काटा छांटा नहीं जा सकता था, was cut to the root, उसको जड़ से काट दिया गया। यानी सब लोग सफाई पे लग गए, सब लोग झाड़ियों को काटने लगे, सब लोग लॉन्स को साफ करने लगे, क्रीपर्स लताओं को काटने छांटने लगे, और जिस पौधे को छांट न सके ना उसको जड़ से काट दिए। The inner walls of the house, लिखा है the inner walls of the house brightened with the unobstructed glare. बच्चों अनऑब्स्ट्रक्टेड का मतलब अबाधित और ग्लेयर का मतलब होता है रोशनी। स्ट्रीमिंग इन, यानी the inner walls of the house, अब बच्चों बंगले का, घर का जो की जो अंदरूनी दीवारें थी ना, अबाधित रूप से आ रही रोशनी में अब ब्राइटेंड चमकने लगी, यानी अब घर में रोशनी आने लगी, सारी झाड़ियों को, जंगल झाड़ को काट दिया गया।
आगे क्या होता है सुनिए बच्चों। An old beggar cried for alms at the gate. दरवाजे पर एक बूढ़ी भिखारी आई और भिक्षा की मांग की। आर्म्स का मतलब होता है भिक्षा और बेगर का मतलब होता है म-, वो भिखारी। अब बच्चों इसी बीच दरवाजे पे एक भिखारी आई और उसने भिक्षा की मांग की। They told her not to pester when they were engaged in a snake hunt. They told her, उन लोगों ने उसको बताया, not to पेस्टर, अरे परेशान मत करो, जब हम लोग इंगेज हैं, जब हम लोग लगे हुए हैं सांप की खोज में ना, तब तुम भीख वोख मत मांगो, हम लोगों को परेशान मत करो, हम लोग सांप खोज रहे हैं, ढूंढ रहे हैं, नाग को पकड़ना है। ऑन हियरिंग इट, यह सुनते ही the old woman became happy, यह सुनते ही वह बूढ़ी भिखारन खुश हो गई। अरे यू आर फॉर्चुनेट, तुम लोग भाग्यशाली हो। फॉर्चुनेट का मतलब था भाग्य, अरे तुम लोग भाग्यशाली हो। इट इज गॉड सुब्रमण्यम, अरे ये सांप नहीं है, ये देवता सुब्रमण्यम हैं। Who has came to visit you, अरे तुम लोगों से मिलने आए हैं, तुम लोगों को देखने आए हैं, तुम लोगों का हाल चाल जानने आए हैं, ये सांप नहीं आया है, ये भगवान आए हैं। डोंट किल द स्नेक, सांप को मत मारना, ये सांप नहीं है, ये भगवान है। Mother was in hearty agreement, माँ भी दिल से उस महिला के साथ हो गई, महिला के हाँ में हाँ मिलाने लगी। यू आर राइट, सही कह रही हो बहन, तुम सही कह रही हो, वो सांप नहीं है, वो तो देवता हैं और हमारे घर में घूमने के लिए आए हैं। I forgot all about the promised Abhishekam, अरे आई फॉरगोट, अरे मैं तो भूल ही गई थी कि मैंने अभिषेक का वादा किया था, अभिषेक करना तो मैं भगवान को भूल ही गई थी। दिस इज ए रिमाइंडर, अरे ये तो याद कराने के लिए भगवान आए हैं कि यह महिला तुम अभिषेक करना भूल गई थी, इसलिए याद कराने आए हैं। She gave a coin to the beggar, उसने उस नौकरानी को, माँ ने एक सिक्का दे दिया। Who promised to send down a snake charmer as she went, और जाते जाते उस बूढ़ी भिखारन ने माँ से कहा कि जाते जाते मैं अभी एक सपेरे, स्नेक चार्मर, एक सपेरे को भेज देती हूँ, वो सांप को पकड़ लेगा, आप लोग सांप को मारना नहीं। और सिक्का लेकर के बूढ़ी भिखारन चली गई। आगे देखिए बच्चों क्या होता है। Presently an old man appeared at the gate, उस बूढ़ी महिला के जाने के कुछ देर बाद एन ओल्ड मैन, एक बूढ़ा व्यक्ति अपीयर्ड एट द गेट, बंगले के दरवाजे पे एक बूढ़ा व्यक्ति अपीयर हुआ, उपस्थित हुआ। And announced himself as snake charmer, और कहा, अपने आप को सपेरा कहा, स्नेक चार्मर, सपेरा कहा। दे गैदर्ड अराउंड हिम, सब लोग बच्चों उस सपेरे को चारों ओर से घेर लिए। He spoke to them of his life and activities and his power over snakes. उस सपेरे ने, उस बूढ़े व्यक्ति ने अपने जीवन के बारे में, अपनी एक्टिविटीज़, अपनी गतिविधियों के बारे में, एंड पावर ओवर स्नेक्स, और सांप के ऊपर अपनी शक्ति के बारे में उन लोगों को खूब बताया। दे आस्क्ड एडमायरिंगली, उन लोगों ने बड़ाई करते हुए पूछा, how do you catch them, अरे सपेरे बंधु, how do you catch them, तुम सांपों को कैसे पकड़ते हो।
दस, इस प्रकार से। उस सपेरे ने कहा कि मैं इस प्रकार से सांपों को पकड़ता हूं, pouncing upon a hypothetical snake on the ground. बच्चों पाउंस अपॉन का मतलब होता है झपट्टा मारना और हाइपोथेटिकल स्नेक का मतलब होता है नकली सांप, काल्पनिक सांप। एक काल्पनिक सांप को बच्चों जमीन पर फेंक फेंक करके उसने कहा कि ऐसे पकड़ता हूं, और झपट करके उस काल्पनिक सांप के गर्दन को पकड़ लिया और कहता कि ऐसे मैं सांपों को पकड़ता हूं। दे पॉइंटेड द डायरेक्शन, बच्चों उन लोगों ने उस दिशा को बताया in which the cobra had gone and asking him to go ahead. अब सब लोगों ने, पड़ोसियों ने भी उस स्नेक चामर को, उस सपेरे को उस डायरेक्शन को बताया, उस दिशा को बताया जिस दिशा में सांप गया हुआ था, और उन लोगों ने कहा कि आगे जाओ और सांप को पकड़ लाओ। He looked helplessly about and said, अब बच्चों हेल्पलेसली का मतलब लाचारी से। अब बच्चों वह व्यक्ति सपेरा अब लाचार दिखने लगा, एंड सेड, और लाचार दिखते हुए उसने कहा, if you show me the snake I will at once catch it. अगर आप लोग मुझे सांप दिखा दो, if you show me the snake, अगर आप लोग मुझे सांप दिखा दो, I will at once catch it, मैं तुरंत उसको पकड़ लूँगा, एक पल की प्रतीक्षा नहीं करूँगा, बस आप लोग मुझे सांप दिखा दो। Otherwise what can I do, अगर आप लोग सांप नहीं दिखाओगे तो मैं क्या करूंगा, मैं किसको पकड़ूंगा। The moment you see it again, जिस पल यानी जिस क्षण, यू सी इट अगेन, जिस क्षण सांप फिर से दिखे, सेंड फॉर मी, मुझे खबर दीजिएगा, मैं चला आऊँगा। सेंड फॉर मी मतलब बुला भेजना, मुझे बुलवा लीजिएगा। आई लिव नियर बाई, मैं बगल में ही रहता हूँ, नियर बाई का मतलब बगल में ही रहता हूँ। He gave his name and address and departed, वो अपना नाम पता दिया और वहाँ से चलते बना। कौन? सपेरा। आगे देखिए क्या होता है। At five in the evening, बच्चों शाम में पाँच बजे। At five in the evening का मतलब हुआ बच्चों शाम में पाँच बजे। They threw away their sticks and implement, बच्चों इम्प्लीमेंट्स का मतलब औजार। शाम के पाँच बजे जितने भी लोग थे ना, सब लोग लाठी डंडा फेंक दिए, सारे औजार फेंक दिए। एंड रिपेयर्ड, रिपेयर्ड का मतलब went, and went to the veranda to rest, और बरंदा में आराम फरमाने के लिए शाम के पाँच बजे सब लोग चले गए। They had turned up every stone in the garden, बच्चों बगीचे के हर पत्थर को, हर झाड़ी को उन लोगों ने काट दिया था। And cut down every grass blade, और घास के हर तिनके को भी उन लोगों ने काट दिया, श्रब, झाड़ी के हर तिनके को, हर घास को उन लोगों ने काट दिया था। So that the tiniest insect, insect का मतलब कीड़ा, coming into the garden should have no cover. बच्चों उन लोगों ने सारे पत्थरों को हटा दिया था, घास के हर तिनके को काट दिया था, झाड़ी को बिल्कुल नेस्तानाबूद कर दिया था। सो दैट, जिससे कि द टाइनिएस्ट इंसेक्ट, कि छोटा से छोटा कीड़ा भी कमिंग इनटू द गार्डन, अगर बगीचे में आए ना, शुड हैव नो कवर, उसको कोई कवर नहीं मिलेगा, कोई आवरण नहीं मिलेगा, मतलब वो छुप नहीं पाएगा। छुपने के हर स्थान को उन लोगों ने नष्ट कर दिया था।
They were loudly discussing the various measures they would take to protect themselves against reptiles in the future. बच्चों रेप्टाइल्स का अर्थ यहाँ पे सांप समझिएगा आप लोग, रेंगने वाला जीव समझिएगा। दे वेयर लाउडली, सभी लोग जोर जोर से डिस्कस द वेरियस मेजर्स, उन तरीकों पे चर्चा कर रहे थे, दे वुड टेक, जिसको वे लोग अपनाते, टू प्रोटेक्ट देमसेल्व्स, अपने आप को सुरक्षित रखने के लिए, against reptiles in the future, यानी भविष्य में सांप से बचने के लिए कौन-कौन से उपाय किए जा सकते हैं, इन उपायों पे सब लोग जोर जोर से चर्चा कर रहे थे। When Das appeared before them, इसी बीच दास बूढ़ा नौकर उन लोगों के सामने अपीयर प्रकट हुआ। कैरिंग अ वाटर पॉट, एक अपने हाथ में लोटा लिए हुए, whose mouth was sealed with a slab of stone, और जिसके मुंह पे एक पत्थर का टुकड़ा रखा हुआ था, अर्थात पत्थर के टुकड़े से बंद किए हुए लोटे को अपने हाथ में लेकर के दास नामक नौकर उन लोगों के सामने उपस्थित हुआ। He put the pot down and said, उसने बच्चों उस वाटर पॉट को, उस पत्थर से ढके हुए लोटे को जमीन पर रख दिया, एंड सेड, और कहा, I have caught him in this, अरे देखो तुम लोग मुझको लेजिएस्ट बोल रहे थे ना, I have caught him in this, मैंने सांप को इस लोटे में पकड़ लिया है। I saw him peeping out of it, मैंने पीप आउट का मतलब होता है मुंह निकाल करके झांकना, मैंने लोटे में से मुंह निकाल करके सांप को झांकते हुए देखा। I saw him before he could see me, इससे पहले कि सांप मुझको देखता मैंने सांप को देख लिया और इस लोटे में ही उसको बंद कर दिया है। He explained at length, at length the strategy. बच्चों स्ट्रेटजी का मतलब होता है रणनीति। He explained at length the strategy he had employed to catch and seal up the snake in the pot. बच्चों सभी लोगों को, माँ को, उनके चार बेटों को और पड़ोसियों को दास एक्सप्लेन्ड, दास ने उस रणनीति को समझाया कि कैसे उसने सांप को पकड़ा and seal up the snake in the pot, और इस बर्तन में, इस लोटे में सांप को बंद कर दिया, विस्तार से समझाया। They stood at a safe distance, बच्चों सुरक्षित दूरी पे, लोटे के पास कोई नहीं जा रहा था देखने के लिए कि लोटे में सांप है भी कि नहीं। They stood at a safe distance, एक सुरक्षित दूरी पे सब लोग खड़े थे। And gazed on the pot, और टकटकी लगा करके, गेज मतलब टकटकी लगाना, और टकटकी लगा करके उस बर्तन को देख रहे थे। Das had the glow of a champion on his face. बच्चों ग्लो का मतलब होता है चमक और चैंपियन का मतलब होता है विजेता। आज दास के चेहरे पे चैंपियन वाली चमक थी। आज ये बच्चों हीरो बन गया था। Don't call me an idle hereafter, idle sorry sorry idler का मतलब आलसी। आज के बाद से मुझे निकम्मा मत कहना, आज के बाद से मुझे आलसी मत कहना, ठीक है ना।
आज बच्चों दास के चेहरे पे वो चैंपियन वाली ग्लो थी, चमक थी, इसका चेहरा चमक रहा था और चमचमाते चेहरे के साथ इसने कहा कि don't call me an idler hereafter, आज के बाद से कोई मुझे निकम्मा नहीं कहेगा। Mother complimented him on his sharpness, माँ ने दास की बुद्धि पे कॉम्प्लीमेंट किया, उसकी बुद्धि की प्रशंसा की। एंड विश्ड, और इच्छा जताई, she had placed some milk in the pot as a sort of religious duty, यानी धार्मिक आस्था के रूप में काश मैं लोटे में कुछ दूध डाल दी होती, माँ ने कहा। Das picked up the pot cautiously, बच्चों नौकर ने कॉशसली बड़ी ही सावधानी से उस लोटे को पिकअप कर लिया, जमीन पर से उठा लिया। एंड वॉक्ड ऑफ, और चल पड़ा, सेइंग, कहते हुए, that he would leave the pot with its content with the snake charmer living nearby. Das बच्चों वहाँ से बर्तन को उठा लिया कॉशसली, सावधानीपूर्वक, एंड वॉक्ड अप, चलता बना, ये कहते हुए, that he would leave the pot with its content with the snake charmer, कि मैं जा रहा हूँ और बगल में ही सपेरा रहता है, उसके यहाँ मैं लोटा और लोटे के भीतर के सांप को दे दूंगा, ये कह करके चला गया। He became the hero of the day, बच्चों उस दिन का हीरो बन गया दास, उस दिन का क्या बन गया, हीरो बन गया, विजेता बन गया। They watched him in great admiration, बच्चों दे वॉच्ड, सब लोग दास को देखे, इन ग्रेट एडमिरेशन, बड़ी प्रशंसा भरी नज़रों से। And decided to reward him adequately, और उन लोगों ने डिसाइड किया, फैसला किया कि टू रिवॉर्ड हिम एडिक्वेटली, कि समुचित रूप से बड़ा ज़बरदस्त काम किया है, बहुत बहादुरी वाला इसने काम किया है, इसने बड़े नाग को पकड़ा है, हम लोगों के जान को बचाया है, इसलिए हम लोग इसको समुचित रूप से रिवार्ड, इनाम भी देंगे, इसको पुरस्कार भी देंगे, सब लोगों ने फैसला किया। It was five minute since Das was gone, बच्चों दास के गए हुए, नौकर के गए हुए, लोटे में सांप को बंद करके लेकर के गए हुए फाइव मिनट्स, पाँच ही मिनट हुए थे। When the youngest son cried, जब परिवार में जो सबसे छोटा लड़का था ना, चिल्ला उठा, सी देयर, वहाँ देखो, सी देयर, वहाँ देखो, out of a hole in the compound wall, यानी कंपाउंड के दीवार के एक छेद में से एक कोबरा इमर्ज्ड, एक सांप निकला, एक नाग निकला। It glided along towards the gate, और गेट की ओर सरकते हुए गया। पुश पॉज्ड, रुका, for a moment to look at the gathering, और यहाँ गैदरिंग का मतलब भीड़, और इस भीड़ को रुकने के लिए, सॉरी, इस भीड़ को देखने के लिए पॉज्ड फॉर ए मोमेंट, एक पल के लिए रुका, इन द बरामदा, बरामदे में, with its half hood open, बच्चों हुड का मतलब था सांप का फन, आधा फन फैलाए हुए बरामदे में लगी भीड़ को देखने के लिए एक पल के लिए रुका और सरकते हुए गेट की तरफ बढ़ता चला गया, घर के सबसे छोटे लड़के ने कहा।
It crawled under the gate, वह दरवाजे गेट के नीचे से सरकते हुए, and disappeared along a drain, और नाली में घुस गया और फिर गायब हो गया। बच्चों, छोटे लड़के ने सबको समझाया। When they recovered from the shock, जब सब लोग इस सदमे से बाहर आए, दे आस्क्ड, तब उन लोगों ने कहा, does it mean that there two snakes here? कह रहे इसका मतलब ये हुआ कि दो सांप घुस आए थे क्या? एक को दास ने पकड़ लिया और एक अभी अभी भाग गया। डज इट मीन, इसका अर्थ ये हुआ कि that there are two snakes here, कि दो सांप घुस आए थे क्या? द कॉलेज बॉय मरमर्ड, बच्चों कॉलेज जाने वाला लड़का जो था ना, वो भुन भुनाते हुए, मरमर भुन भुनाते हुए कहा, I wish I had taken the risk, काश मैं खतरा मोल लिया होता। I wish I had taken the risk, काश मैं खतरा मोल लिया होता। And knocked the water from from Das hand, और दास के हाथ से मैं लोटा को नॉक मार करके गिरा दिया होता। We might have known what it contained, तब हमें पता चल गया होता। वी माइट हैव नोन, हमें पता चल गया होता कि व्हाट इट कंटेंट, कि लोहे में, सॉरी, कि लोटे में क्या था। कॉलेज बॉय ने कहा, काश मैं थोड़ा सा खतरा मोल लिया होता और दास के हाथों से लोटा नॉक डाउन मार करके गिरा दिया होता और तब हमें पता चल गया होता कि लोटे में क्या था। यानी पता नहीं दास ने सांप को पकड़ा या नहीं पकड़ा। इसी चक्कर में बच्चों सब लोग पड़े हुए थे और दास ने पता नहीं क्या पकड़ा, क्या क्या पकड़ा, बिना सांप के लोटा लेकर के चला गया, हीरो बन गया और असली सांप बाद में बंगले में से भाग गया। बच्चों यह अम्यूजिंग स्टोरी समाप्त हुई। अगर यह वीडियो आपको अच्छी लगी हो, ये A Snake in the Grass आपको पसंद आया हो, तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और इस पर्टिकुलर वीडियो को समाप्त करने से पहले मेरे साथ बोले जय हिंद।